डेली करंट न्यूज में अभी की खबर है, मछुआरों की सुरक्षा के लिए जहाजों पर लगेंगे transponders. हालिया खबरों के अनुसार सरकार मछुआरों की सुरक्षा के लिए जहाजों पर transponders लगाएगी। मछुआरों की व्यापार एवं सुरक्षा को बढ़ावा देने के लिए समुद्री मछली पकड़ने वाले जहाजों पर सरकार ने एक लाख transponders लगाने की घोषणा की है। बता दें कि यदि कोई मछुआरा भारत का विशिष्ट आर्थिक क्षेत्र यानी ई ई जेड पार करता है तो यह transponders अलर्ट जारी करेगा। भारत में मत्स्य पालन, प्रबंधन एवं इसके विकास को बढ़ाने में अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी एक महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही है। गौरतलब है कि भारत हर वर्ष लगभग साठ हजार करोड़ रुपए के समुद्री उत्पाद निर्यात करता है। चलिए अब जानते हैं विशिष्ट आर्थिक क्षेत्र यानी ई ई जेड के बारे में। भारत का विशिष्ट आर्थिक क्षेत्र उसके प्रादेशिक समुद्र से अलग है और इसकी सीमा आधार सीमा से दो सौ समुद्री मील दूर तक होती है। उल्लेखनीय है कि भारत का प्रादेशिक समुद्र क्षेत्र बेसलाइन से बारह समुद्री मील की दूरी तक फैला हुआ है। प्रादेशिक जल के बीच से सभी विदेशी जहाजों को इनोसेंट पैसेज पर जाने का अधिकार होता है। बता दें कि इनोसेंट पैसेज वह समुद्री मार्ग होता है जिस पर कुछ प्रतिबंधों के अधीन किसी जहाज को किसी दूसरे राज्य के द्वीप समूह और प्रादेशिक जल से होकर गुजरने की अनुमति होती है। अनक्लॉज के अनुसार ई ई जेड भौगोलिक सीमा से अलग एक सामुद्रिक क्षेत्र होता है जिसके अंतर्गत तटवर्ती देशों और अन्य देशों के अधिकार क्षेत्र परिभाषित होते हैं। गौरतलब है कि अनक्लॉज एकमात्र अंतर्राष्ट्रीय समझौता है जो समुद्री क्षेत्रों में किसी देश के अधिकार क्षेत्र के लिए रूपरेखा निर्धारित करता है एवं विभिन्न समुद्री क्षेत्रों को अलग-अलग कानूनी दर्जा प्रदान करता है। यह सीमा आमतौर पर सभी देशों के लिए तट से दो सौ समुद्री मील तक विस्तारित होती है। इसके भीतर तटीय राज्यों को अन्वेषण करने और इस क्षेत्र के संसाधनों का दोहन, संरक्षण एवं प्रबंधन करने का अधिकार होता है। चलिए अब जानते हैं भारत में मत्स्य पालन के बारे में। भारत दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा जलीय कृषि वाला राष्ट्र है। भारत चीन के बाद तीसरा सबसे बड़ा मछली उत्पादक राष्ट्र है। बता दें कि भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची के तहत समुद्री मत्स्य प्रबंधन राज्य का विषय है। आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें, इस स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर Drishti ias के सभी online pen drive courses, D L P एवं टेस्ट सीरीज पर पूरे चालीस प्रतिशत की छूट है। यह ऑफर उपलब्ध है पंद्रह से अठारह अगस्त तक। अधिक जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करें और अपनी सीट सुनिश्चित करें। अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, हालिया खबरों के अनुसार सरकार मछुआरों की सुरक्षा के लिए जहाजों पर transponders लगाएगी। दो, भारत का प्रादेशिक समुद्र बेसलाइन से बारह समुद्री मील की दूरी तक फैला हुआ है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अभी के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।